आज स्वानू खालसा राजदे गदारां दा ओ किसा सनावांगे जिनू सुनके थवडियां रगांच खून अबाले खान लग जूगा किसा ओ जंग दा जीते हर मोड ते इना गदारां ने सेख फौजां दी पिठच खंजर खवए ते जिती हुई जंग सिखानू हारनी पई वीडियो देख दे हुए थवडियो ए लगूगा कई वार के तुसी ओ थे मौके ते मजूद क्योनी सी जदों ए गदारां दी जुंडली सिख फौजां दे बरूद वाले बकसियां च सड़ी हुई सरों ते रेता पर रे सी जिस जंग वारे अंग्रेज इतिहास कार ए लिख देने के एहो जी गदारी दे योदार नपार्त दे इतिहास चिकिते नी मिल दी जे इस सपोड ये उस दिन जंग दे मैदांच ना हुंदे ता खालसा राज दे किन नही शेरा वर गे योदे शहीद ना हुंदे पंजाब ते फिरंगियां दा कब जाना हुंदा ते लहौर दे किले ते खालसाई चंडे दी थां ते जूनियन जैक दा चंडा ना हुंदा ते महराणी जंद कौर अपने मैला नु छट के जंगल बेले आँच पटक दी ना फिर दी ते महराजा दलीप सिंग अपनी सरजमीन तों दूर ना हुंदे जे लालची उस जंग च गदारी ना कर दे ता शेर पंजाब महराजा रंजीत सिंग दा खालसा राज किसे रेत दे महल बांग टैटेरी ना हुंदा एक गदारा दे नाल नाल ते हनू एक महान सिख योदे दी गाथावी सना मांगे जिसने सथ साल दी उमर्च जंग दे मैदान च अंगरेजा दे गटे लाहे जड़ा लखा लालचा दे बावजूद बेके आनी ते अपनी सरजमीन नू जिसने तो खानी दता अबने पंजाब नू अपने खाल सा राज नू जिसने तो खानी दता वीडियो शुरू करन तो पहला तुह नू एक एहम जानकारी ते एक बेंटी करनी या कि पंजाब से या ते नाल नाल होने सी एक नमा चैनल स्टराट कीता है जी तगा नाम है पंजाब से चैनल नो तुसी जिन थे प्यार दे रहे हों उमीद कर दे आं किस से फेस्बूक ते यूटूब नू भी तुसी उनना ही प्यार दोंगे ते लिंक से डिस्क्रिप्शन चे दिता होया है पंजाब से किसे दा फेस्बुक पेज ते यूट्यूब चैनल हुने जाके लाइक ते सबस्क्राइब तुसी कर सकते हूँ ता जो नमिया वीडियोज ओ चैनल ते जड़िया आउन गिया हूँ तक्रीबन सत साल हो चुके ने एक साझ अपने तिन महाराजे खुन तो बाद्य तक्त लज़ डरजना खुन हुन तो बाद एक वड़ी खुनी खेड़ तो बाद हूँ लहौर दर बार बिलक tama कंड़े चुक्छे आए जिदे लहौर दर बार्च महाराजा रंजीत सिंग दे हुंदियां पुंजाब दी बेतरी पुंजाब दी खुशहाली लई चर्चामा हुंदियां सी हुन उस लहौर दर बार्च गदारां दा बोल वाला है ते तख्त ते विराज माने अट साल दा बाल महराजा दलीब सिंग जिस दा सारा कमकाज देख दी है उस दी माता महराणी जन्द कोर पर ताकत है गुलाब सिंग डोगरे दे हत ते जिड़े अंगरेज महराजा रंजीत सिंग दे हुंदेयां लहौर किले दी देली चड़न लगयां वी चुके सलाम कर दे सी ओज ओसे ही लहौर तख्त नो अखांद खान लगगे ने ते अंगरेज लहौर तख्त ते पंजाब ते कप जा करना चाहूं दे ने ते उनना दे रादा सब तो बड़ा रोड़ा है खालसा फाज क्योंके महराजा रंजीत सिंग दी मौतों बाद ते लहौर दरबार दे बिल्कुल खिंड जान ते कमजोर हो जान तो बाद भी खालसा फाज हजे बड़े तकड़े तकड़े सिख ही हो दे मौजूद सी ते अंगरेजजानों पता सी के खालसा फाज दे हुंदियां लहौर दे तख्त तक पहुंचना कोई खाला जीदा वाड़ा नहीं है इतहास च ए लिखिया मिलदा है के फिर अंगरेजजाने चलना चलनियां शुरू कीतियां अंगरेजजाने गुलाब सिंग, तेज सिंग, लाल सिंग, वरग्या, नाल मिलके गंड तुप करनी शुरू कर दिती लहौर दरवार ते खालसा फाजजांच एहे बड़े बड़े ओधे आउदियां ते बैठे सी गुलाब सिंग जो सी एहे लहौर दरवार दा मुखी सी समें लाल सिंग, वजीर सी लहौर दरवार दा ते तेज सिंग, खालसा फाजजान दा कमांडर सी कोई छोटे मोटे आउदियां ते नहीं सी गए है ते हासकारे लिख दे ने के फिर अंग्रेज जान दा इना नाल समझाओता होया समझाओता एसी के अंग्रेज खालसा फाजजान दे हमला करनगे ते जंग दे मैदान दे बिच चल दी जंग दे बिच उस तो बाद फिर फिरोशा बद्दोवाल अलीवाल जंगां हंदियां ने ते यह सारी यह जंगां चे भी मिताबग लास कीफे सेंग मुणग यहे अंग्रिजान दी मदद कर देने, गद्दारियां कर देने इनी तकडी खालसा फाज होंदे बावजूद भी सिख जितनी पौंदे लहार बैठी महराणी जिन्दकॉर नो ज़दों इनने गद्दारियां दी खबर मिल दिया इना तों दुखी हो के महरानी जेंद कौर फिर शाम सिंग अटारी वाले नू चठी लिख दिया एक दुखी मानना लिखी होई चठी च की लिख दिया महरानी जेंद कौर कौन है शाम सिंग अटारी वाला इनना बारे आप थोड़ा या दास दिन ने या जिनना नू नहीं पता शाम सिंग अटारी वाला सिख कौम दे बड़े महान योदा सी ते किसे टैम ते महराजा रंजीत सिंग दे पक्के बेली रहे बाद चो महराजा रंजीत सिंग दे पुत्ते नौ नहाल नाल शाम सिंग अटारी वाला दी ती दा व्या होया दो दोस्त फिर कुडम बन गे सी ते महराजा रंजीत सिंग दे जयोंदयां ही शाम सिंग अटारी वाला नू लहौर दर्वार च डोगरियां दी जाधा इंटरफेरेंस पसंद नहीं सी एक गल्दा जदोन ने जिकर कीता तां महराजा रंजीत सिंग ते शाम सिंग अटारी वाला दे कई मतपेद हो गए ते शाम सिंग अटारी वाला ने लहौर दर्वार तो दूरी बना लई शाम सिंग अटारी वाला को जद महराणी जंद कौर दी चिठी पहुंच दी आता चिठी च गद्दारा दी गद्दारी वारे सारा कुछ लिखिया हुंदा चिठी पढ़के शाम सिंग दियां अखांच खून उत्रहूं दाए। शाम सिंग दी इस विले तक्रीबन सट साल दी उमर है। ते साड़े सत फुट दा कद ते पहाड जड़ा जेरा। शाम सिंग दे डौले फरकन लग जन देने। शाम सिंग कोड अपनी वी एक पर्सनल फौज सी। अपनी पर्सनल फौज नू तियार करके शाम सिंग जंग दे मैदांच जान लई तियारी खेच दिन देने। जानतों पहला गुरु गरंत साहिब अगे अरदास कीती जन दिया। ते शाम सिंग अटारी वाला खुद अरदा कर देने के जाता मैं जंग्चों जट के आऊंगा नहीं तांं जंग्च ही शहीद होंगा मैं जयाएंदा वापस अटारी नहीं आऊंगा। ते जंग लई रवाना हों तो पहला शाम सिंग अटारी वाला अपनी तलवार म्यान विच ओं कड लेंदेने। ते उखाली म्यान अपनी तरंपतनी बीबी देशा नो देदेने ते बीबी देशा फिरते हरान हो के पुछ देने के मैं एक खाली मियांदा की करूंगी पर जे में जंग दे मेंदांच शहीद हो गया तो तसी ए नहीं कहना कि शाम से इंग टारी वाला हार गया है तो तुसी ए कहना कि गुरू दा खालसा अपनी तलवार जंग दे मेंदांच छड़ाया एक खाल इरू कमबाऊ बोल सीगे शाम सिंग अटारी वाला दे जंग दे मैदान च जान तो पहला अपने हाथियां वर गे कोड़यां ते फिर शाम सिंग अटारी वाला ते उना दी फाज बैठ जान दिया उस दिन शाम सिंग अटारी वाला नू देखके एल अगरिया सी जिमें कोई बुड़ा शेर फिर तो जवान हो गया है ते गिदड़ा दा शिकार करन चले आ है इस सारे सीन नू इस सारे वाक्या नू हरचंद सिंग ने बहुत सोणिया लेना जब जा बियान कीता है वज्जे टोल नगारे जदों विच अटारी दे आये विखन लोकी छड के कार विहार कर अर दासे जंगनू चड़े पुत्तर मामा दे जट दे लाजय कारे सांबले हत्यार शाम सिंग अटारी तर्या पैर रकाब ते चिट्टे कोडे उते चड बैठा सरदार चिट्टा दाड़ा ते गल विच चिट्टा कुडता है सजाई सीस उते सी उस चिट्टी दस्तार सारे शष्टर पाके कमर कसा कस बैठा वांग जवानना जापे चेरे दी चलकार हाथियां वरगे कोडे पाले नाल खुराकां दे सरुआं वरगे गबरू उतेने असवार बाबा बंदा सिंग सी तुरे आजे में ना देड़तों तुरे जंग नू योदे त्याके दसमदा तार एदरों शाम सिंग टारी वाला जंग दे मैदान ली रवाना हो जानदा है ते उद्धर अंगरेज पूरे कबराए होए हुंदेने अंगरेज जान ने पामे पिछलियां जंगा जेतलियां सी पर जो सिखाने जोहर दखाए सी जंग दे मैदांच उन्हें अंगरेज जाने पैर खाड़ देते ते रातां दी नीन हराम कर देती सी पर हमें लहोर दरवार दे गद्दार अंग्रेजजा नो पूरा प्रोसाद वारे सी के असी थोड़े नाला ते नाल ही रहांगे पर केंदेने के एच्थे फिर अंग्रेजजा ने होर तकडियां प्लैनिंग्स शुरू कर देती हैं गुलाब सेंग डोग रहोना नाल एक प्लैन त्यार कीता गया के किमें सिख फौजा नो हराया जाएगा किमें लाल सिंग ते सिंग गतारियां करनेगे ते बहुती फौज ता जड़ी खाल सा फौज है उजंग दे मैदांच शिहीद हो जाएगी जड़ी बच जाएगी उनू लहौर दरवार नौकरी तो कड़ देगा एक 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 तोहड़ी वजा करके हारे यां सी ते अंग्रेजजान दा रा फिर पद्रा हो जाएगा लहौर देख लेवालनू एसी की पूरी प्लैनिक फरबरी ठारा सो छाड़ी दे पहले हफ्ते च अंग्रेजजाने सब्रामा दे मैदांच वड़ियां वड़ियां तोपा ते जंगी समान बीड के मोर्चबंदी एक कोना ने कच्चा किलाव सा रहा हो थे जिदा नाम रख्या फतेगड ते हुण उसे ही सब रामानू फतेगड सब रामान दे नाम नाल जने जानदा है जड़ा सतलुई दर्या सीगा उदेच एक बेड़ियां जोड के पुल त्यार किता गया बहुत सारीयां बेड़ियां चोट गोड़ा बरूद रखेया गया ता जो लॉड पहन थे खाल सा फोझिदे कमाल सकें जड़ा हो पुल सीगा उदा कमांडर सी योदी पूरी जिम्मेव़री सीगी तेज सिंग धी तेज लोड पहनते खालसा फौज देज ओंक कमा सके, ते जड़ा हो बुल सीगा उधा कमडर सी ओधी पूरी ऍसमेबारी सी घी तेज सिंह दी बुलिव Jew जिताब ł He ngذ जाने जिए फौजाद जजबे नाड़ बर देने जो फौजाद आप segregons नार्ण तुट कोने भी तेयह कमांडर कुमांडर ही गठाण सा है जीह ते खाल्साइ बेडियाँ वाल पौल पोल जो दि-जभ़मान्री तेर दूसरा गदार जग द मैदानाचे मजूद है लाल सिंग लासेंग जो लाहूर-दरवार देलें सब्यागी प 666ep 009 ट्रवर्व 577 गुलाब सिंग गिलाब द्रव 255 m रस्द पानी पे जना खालसा फौज नू थे लोड पैन थे होर जंगी समान पे जना केंदेने के मोर्चा बंदी जदों दुननों पासियों शुरू होई उस समय खालसा फौज जान दी जड़ी स्थेती सी पुजीशन सी और बहुत तकडी सी तकरीबन बाई हजार फौज उथे मजूद सी इनना कोड़ दोसो जमूर के सी ते पैंट के तोपा सी गिया जमूर के होंदेने जो बड़ियां वदुखा होंदियां ने ते अंग्रेज बहुत ही कट गेंतीच सी गियो थे इत्थे केंदेने के गुलाब सिंग ने अंग्रेज कारें लोकर जयतो गत्रों हीं हामला करें तोैक अंग्रेज माड़ी पुजरिशन ची सी घे वीक सी गेंतों बड़ियां तोपां आरी जान्व गिलाप सिंग ने हमला के सी तो चो जे उसे दिन हमला हो जान दा अंग्रेज डरे हो ऐसी खाल सा फौजा चड़ दी कलाच सीगिया ते वड़ी गेंती सीगिया उस तो दो कदम अगे दी गदारी फिर लाल संग ने की ती इतिहास कार ए लिख देने के जंग शुरू हों तो तकरीबन तिन दिन पहला लाल स जे ने सिख अढ़ान दी पूरी जो मूर्चा बंदी दा नाक्षा सीगा उँंग्रेज जानू पेज देता लेख के लाल संग पेज के सिख nämाधी की मूर्चा बंदीया कित यिर किते पुल मणाया गया है केड़े पास्यों सिहक्फॉज parallधिया ते केड़े पास्यों और तपर डना हो गई जिसंगे तकड़ी खिच्यां कि अजा कारी कार दे रहे ते दस तरीक दी सवेर सूर चड़न तो पहला मुह ने रही लुक छिपके अंगरेज्जा ने तुपां दे गोले वराणे शुरू कर दे खाल सा फौज दे खाल सा फौज भी एकदम चुकनी हो गई दोना पास्यां तो अग बरन लगी तकरीबन तिन कांटे जांग चली जमें होन लाल सेंग ने पेद दिते होय सी तां अंगरेज्जा दी एक टुकडी जड़ी सिख फौज जड़े पासयों कमजोर सी सज्जे पासयों उद्धर नूँ वदन लगी अंगरेज्जा ने आव दी फौज नूँ ए थे तेने हिस्स्यां जबंड़ा होया सिखां दे कमजोर हिस्से जो सज्जे हत सी उदे वालनू बदन लग गया हला बुलन लग गये फिरो ते हैरी स्मिथ दे नाल एथे परानी फौज नी सी बिलकुल नमी फौज सी जड़ी सिखां दे बारे जान दी ही नी सी के सिख केड़ी मिटी दे बढ़ी ने किनने जुज पर अंग्रेज जान दे केंदेने के कुछ पड़ा ची अंग्रेज जान दिया लाशां विस्चा दितियां सिखाने हो थे हैरी स्मिथ दे ब्रिगेड नू मर्दियां देख के गिलबर्ट उथों पजिया फिर अफ़ी फौज नू लेखे ओही हाल सिखाने फिर गिलबर्ट दे काफलेदा कीता एक गदारां दियां चलनाएं थे फेल होन लगगियां सिखाने किले कोल अंग्रेज जान दे लहू दे छपर वाग्रे सिख फौज जान दिये बहादरी नू शा महम्मद कुछ इस तरीके ना बयान करता है आईयां परतलां बीड के तोप खाने अगों सि दे वांग निम्बुआं लहू न चोड़ सुटे खालसा फौजान दे जैकारियां नाल आसमान वी कंबन लगगया सि अंग्रेज होन पर जंदी त्यारी करन लग गए सि ओही अंग्रेज जो खालसा राज नू दबण दियां त्यारियां कर रहे सि ओही अंग्रेज जो दियां ते काल बन के चड़ागयां सी अंग्रेज बस कुछ ही पलांच एजंग से खांदे हाथा जाएगी सिखांदा एजंग जतना पूरे पार्तली बहुत एहम सी क्योंके पंजाब एक एहजा अलाका सी जो हजे तक अंग्रेज जान दे कब जेच नहीं सी ते सिखांदी एजिततों बाद पूरे पार्त चे एक मेसेज जाना सी होर पता ही नहीं किन्ने नबाब किन्ने राजे जिना दे अलाके अंग्रेज जाने दबे होए सी उनने बगापता शुरू करते नहीं सी हो सकदा सी पूरा पार्ती उठकड़ा हो जानदा अंग्रेज जान दे खिलाफ एक पगदर मच गई जिडियां बेडियां च सिखां दा गोड़ा बरूद रख्या होया सी ओ द्रियाच ही ड़ो गया ते ए जालम जानदा होया बेडियां दा पुल हीटा अगया पूरा तां जो सिख मेरे तक ना पौंच सकन जिडिक खालसा फौज थोड़ा चिरपल नहीं जेते दे जाकारे लारी सी ओसे ही खालसा फौज दे चेरियां दा रंग फिका पह गया सी होन किसे नो कोई पता नहीं चाल रहा सी के की करिए तेज सिंग लाल सिंग अपनी छे हजार दी फौज लेके पज चुके सी ते एदरों सिखा दियां तो पांच गोले बरूद भी खतम होन लगें सिखाने जदों अपने बरूद बले बक्ष से खोले ता उना दे अंदरों सडी होई सरों तेरे ता निकले आ खालसा फौज दी हालत होन तर्स योग हो गई सी सिख लड़नली त्यार बैठे सी पर लड़ाण वाड़ा कोई ने सी कमांडर ही दगे वाज निकल गए ते पिछे सिखान दे हत छड़ गे निराशा ते बरूद दी था ते सडी होई सरों ते रेता ते एथे एंट्री होन दी या ओ बज़र्ग सिख योदे शाम सिंग अटारी वाड़ा दी सट साल दी योदी उमर है चिटे कोड़े ते सवार चिटी पशाक पहनी होई या ते चिटी दस्तार दे उते चिटे रंग दी ही कलगी लगाई होई या शाम सिंग अटारी वाड़ा दे चेरे ते एक लाली शाई होई या ते उदा कोड़ा हवा नाल गल्लां करदा होया तो फान दी तरह पूरी खाल सा फौज को मर्या है ते खालसा फौज दे डिगे होई होसले नू शाम सिंग अटारी वाला एक नमी जान दिन्दा है एक नमा होसला दिन्दा है खालसा फौज जाके शाम सिंग अटारी वाला फिर जोश नल केंदा है के हुण थोड़ी कौमी पर्खदा वेला आ गया है जे तुसी गुरू दे खालसा हों गुरू दे सचे सिक्ख हों तां अपनी मिटी नाल दगानी करनी अपनी पंजाब नाल दगानी करना जंग दे मैदान चो पजना नहीं हैं आदाडियां लेके असीं आदस्तारां लेके असीं हार के ए जंग दे मैदांच जो नहीं जाना पा में शहीद हो जाईए पर जूज के शहीद हो मांगे शाम सिंग अटारी वाला दे ए रूक बाऊ बुला नाल खाल सा फौजांच एक नमी जान आ जान दिया उन्हें परवा नहीं है के लाल सिंग तेज सिंग होनी कि थे गए उन्हें परवा नहीं है के साड़े कोल गोला बरूद नहीं है उन्हें परवा नहीं है के अग्ये साड़ा की बनूगा सामने ओं अंगरेज वर आ रहे ने तोपांच ओं अग दे गोले ते एदर खालसा फौजां कोड़ तोपांच कोई गोला वरूद नहीं है ते शाम सिंग अटारी वाला फिर गुरू गोबिन सिंग जी दी बख्षी होई ते एग दे सरते ही अंगरेज जाँ वर नूँ हला बोल देने अपनी खालसा फौज नाल अंगरेज जाँ दी तरफों आरे ने अग दे गोले ते खालसा फौज जाने वाईया होयाने ते गां ते पंजार नंबर बटालियां दे उत्ते टोट पेंदाय शाम सिंग अटारी वाला ते किन्ने ही फरंगियां दे फर गाटे लादेने ने हो पर तलवारां किन्ना के टैम टेक पौँदियां तो पांदे गोले आगे अंगरेज जाने गोलियां दा मी वरादता ते पहली गोली लग दिया शाम सिंग अटारी वाला दे कोडे नू नाल दी नाल ही शाम सिंग अटारी वाड़ा अपना कोड़ा बदल लेंदेने ते उस तो बाद फिर शाम सिंग अटारी वाड़ा नू सत गोड़ियां लग दियाने ते गुरू दा इस सिक जमीन ते जा डिगदाए ते अपनी सरजमीन लई लड़दा फिर उते शहीद हो जानदा है इतिहासकार ए लिखदे ने के शाम सिंग अटारी वाला ने अपनी तलवार दा मुठाई ने जोर दी फड़या हुंदा है के उते शहीद हों तो बाद भी जद उते शरीर नू चक्या गया तां बहुत मशक्कत नाल ओ मुठी खोलनी पई सी इतिहासकार ए भी लिखदे ने के खालसा फौज चो एक वी सपाही ने आत्मस मरपनी कीता ते एक वी सपाही जंग दे मैदान चो पाजिके नी गया उस दिन ते इस तरीके नाल गदारां दी गदारी करके सिक फाज एक जिती होई जंग एथे हार गई ए जंग तो बाद अंग्रेजा दा सिदा दखल हो गया लहुर दरबारच ते अंग्रेजा ने अपना एक बंदा फिट कर देता लहुर दरबारच इस तो बाद फिर किमें पूरा कब जा होया लहौर दरबार ते अंग्रेजगा दा ते पूरा पंजाब किमें कब जाए चलाय लिया अंग्रेजगा ने ए तो आनू अगली वीडियो चदसांगे अज़दा एतिहास जे तो आनू पसंदा आया ता ए वीडियो नू तुसी अगे भी पेश सक देयों ते साड़े नमे पेज पंजाब से किसे दे फेस्बुक पेज ते यूट्यूब चैनल नू भी तुसी सब्सक्राइब करके प्यार दो पंजाब से वीडियो जे एदन ही यूधीय रैंगें ते असी नमे नमे किसे कहाणिया इतिहास देतवहन dapat पंजाब से किसे ते सनाया करांगे इतिहास दास देया क कोई भी गलती हो गई होवे ता उधे ले असी माराफी मग देयां वाइगरू जी का खाल सा वाइगरू जी की पते हैं.